हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं संविधान की। भारतीय संविधान ऐसी एक मौलिक प्रति है जिसमें भारत की रूपरेखा तय की गई कि कैसे भारत में शासन व्यवस्था स्टैब्लिश की जाएगी, कैसे भारत चलेगा, सारी चीजें। उसी कड़ी में हमने पहले भाग को देख लिया था, प्रस्तावना को भी देख लिया था, कैसे क्या संवैधानिक विकास हुआ, सारी चीजों को देखने के बाद दूसरा हमने क्या नागरिकता, मौलिक अधिकार और डीपीएसपी यानी नीति निर्देशक तत्वों को देख लिया था। बारी है हमारे एक नए संशोधन के साथ जो एक नया पार्ट जोड़ा गया जिसको हम कह रहे हैं किसको, मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य मतलब Fundamental Duties की हम बात कर रहे हैं। इस अध्याय में हम इस चैप्टर की बात करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ हम एक ओवरव्यू समझ लेते हैं। क्या है ओवरव्यू? वो ये है कि भाई आपका जो संविधान है वो संविधान बना कैसे है। तो संविधान का हम भाग चार तो देख चुके थे, एक और ऐड किया गया जिसको चार का कहा गया। क्या कहा गया? चार का। इसको सबसे पहली चीज तो ये है कि इसको बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा 1976 में जोड़ा गया, ठीक है, जिसका नाम रखा गया मौलिक कर्तव्य। क्या? मौलिक कर्तव्य। और इसके लिए अनुच्छेद जो है वो इक्यावन तक हो गया था, तो इक्यावन में का एक अनुच्छेद जोड़ दिया। इसके अंतर्गत Swaran Singh Committee ने ये सिफारिश करी थी। क्या करी थी? स्वर्ण सिंह की अध्यक्षता में जो कमेटी बनी थी, तो Swaran Singh Committee कहा जाता है। सो Swaran Singh Committee के द्वारा ये संविधान संशोधन और मौलिक अधिकार यहाँ पे लाए गए। जो मौलिक अधिकार हैं ये संयुक्त सोवियत संघ जो हुआ करता था ना, USSR, वहां से लिया गया है। एक चीज और याद रखने योग्य है कि यहाँ लिखी हर चीज वाद योग्य नहीं है, याद रखिएगा, वाद योग्य नहीं है। तो संविधान जब बन रहा था, मतलब बन के ये जो संशोधन हुआ, इस संशोधन में जब मौलिक कर्तव्य को रखा गया, ये भी कर्तव्य हैं जो व्यक्ति विशेष के कर्तव्य हैं, भारतीय जितने भी नागरिक हैं उन सभी का ये कर्तव्य बनता है कि हमें क्या-क्या चीजें करनी है, हम देख रहे हैं। तो इनिशियली दस कर्तव्यों को जोड़ा गया था, दस कर्तव्यों को जोड़ा गया था। दस कर्तव्यों के साथ ही ये मौलिक कर्तव्य थे जो कहाँ थे, अनुच्छेद इक्यावन का में थे। फिर बाद में एक और जोड़ दिया गया, बयासीवां संविधान संशोधन अधिनियम जो हुआ दो हज़ार दो में, उसके द्वारा एक और अधिनियम यहाँ कर्तव्य जोड़ दिया गया। तो अभी फिलहाल ग्यारह कर्तव्य हैं भारतीयों के, याद रखना है हमको। कितने कर्तव्य हैं? ग्यारह कर्तव्य हैं। क्या-क्या हैं, कैसे हैं, सारी चीजों पे हम यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। तो Swaran Singh समिति की सिफारिश पर, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पे भैया क्या हुआ है आपका ये 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन, इसके द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जगह दी गई, शामिल किया गया। इसके तहत संविधान में एक नया भाग चार तो था ही, चार का जोड़ दिया गया। क्या जोड़ दिया गया? चार का जोड़ा। और इस भाग में अनुच्छेद इक्यावन तक था, उसके अंतर्गत इक्यावन का एक अलग से अनुच्छेद जोड़ दिया गया जिसमें दस मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। कितने? दस मौलिक कर्तव्यों को। इसके बाद दो हज़ार दो में छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा, उधर मैंने बयासी लिख दिया गलती से, छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा एक और मौलिक कर्तव्य जो क्या था, अनिवार्य शिक्षा के लिए था, उसको जोड़ के अभी फिलहाल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हम सभी भारतीय नागरिकों के बनते हैं। कहां से लिए गए हैं ये? कहां से लिए गए? USSR से। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी? कौन कौन से वे मौलिक कर्तव्य हैं, एक बार नजर डाल लेते हैं कि सबसे पहला कर्तव्य भारतीय जनता का पड़ता है संविधान का हमें पालन करना है, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगीत के प्रति, राष्ट्रीय गान के प्रति हमें क्या करना है, आदर व्यक्त करना है। स्वतंत्रता के लिए ये दूसरा हमारा कर्तव्य है कि स्वतंत्रता के लिए जो भी राष्ट्रीय आंदोलन हुए हैं, उन राष्ट्रीय आंदोलन के कारण हमें स्वतंत्रता प्राप्त हुई, तो ऐसे आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो आदर्श रहे हैं, उच्च आदर्श, उन आदर्शों को हृदय में संजो के रखना है और उनका पालन करना है। तीसरा जो हमारा कर्तव्य है वो है भारत की संप्रभुता। संप्रभुता मतलब होता है सोवरेनिटी, जो हमने डिस्कस करी थी कहाँ पे, प्रस्तावना के अंतर्गत। एकता और अखंडता, भारत की एकता और अखंडता की रक्षा करना है और उसको अक्षुण्ण बनाए रखना है। इसके साथ ही चौथा जो हमारा कर्तव्य है वो ये है कि देश की रक्षा करना है और अगर ज़रूरत पड़े, आह्वान किया जाए तो राष्ट्र की सेवा करने के लिए भी तत्पर रहना है। ठीक है भाई। पांचवा जो मौलिक कर्तव्य है वो है कि भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भाव की, भ्रातृत्व यानी बंधुत्व की भावना का हमें निर्माण करना है, जो किसी भी धर्म, भाषा, प्रदेश या वर्ग पर आधारित जितने भी भेदभाव हैं उन भेदभावों से परे हो यानी अलग हो। ऐसी प्रथाओं का त्याग करना है जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। समझ पा रहे हैं? चलिए, पांचवी के बाद छठवां हमारा जो कर्तव्य है वो ये है कि हमारी जो सामाजिक संस्कृति है, सामरिक संस्कृति है, उसकी गौरवशाली परंपराओं का महत्व समझना है और उसका रक्षण करना है, परिरक्षण संजो के उनको रखना है। सातवां जो हमारा कर्तव्य बनता है वो है कि प्राकृतिक पर्यावरण, जो प्राकृतिक पर्यावरण है जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी, वन्य जीव सभी आते हैं, उनकी हमें क्या करना है, रक्षा करना है और उनके बचाव, सुधार, संवर्धन करने और प्राणी मात्र की दया के भाव रखने हैं। ये हमारे सात कर्तव्य हुए। आठवां कर्तव्य है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा देना है, मानववाद और ज्ञान अर्जन और सुधार की भावना का विकास करना है। साथ ही साथ नौवां हमारा कर्तव्य हुआ करता है सार्वजनिक संपत्ति, जितनी भी सार्वजनिक संपत्ति, सरकार की संपत्ति, उसको सुरक्षित रखना है और हिंसा आदि चीजों से दूर रहना है। दसवां और आखिरी, शुरुआती तौर पर ये जो कर्तव्य थे दस, उनमें आखिरी था व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का हमें क्या करना है, प्रयास करना है, जिससे राष्ट्र क्या हो, प्रगति की ओर निरंतर बढ़ता रहे और उपलब्धियों की नई ऊंचाइयों को अर्जित करे, ऐसे कार्य हमें करना है। फिर भैया ग्यारहवां ये जो कर्तव्य है ये जोड़ा गया 2002 में, कब, छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा, संविधान संशोधन अधिनियम, ठीक है, इसके द्वारा जोड़ दिया गया कि 6 से 14 वर्ष के बच्चे जो हैं, 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना हमारा कर्तव्य बनता है, है ना। छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा इसको जोड़ा गया। इसी समय 21वां का ये एक मौलिक अधिकार भी बना दिया गया, जिसमें क्या लिखा है कि भैया 6 से 14 साल के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करवाना, ये बच्चों का मौलिक अधिकार है कि भाई उन्हें शिक्षित बनाया जाए। और हमारा कर्तव्य बनता है कि हमारे फैमिली के लोग हों, हमारे परिवार के, आस पड़ोस के, या जो भी बच्चे हैं जिन्हें पढ़ाई की, शिक्षा की व्यवस्था नहीं हो पा रही है, उन्हें समझाएं और उन्हें शिक्षित करने का प्रयास करें। तो ये भाई 11 के 11 मौलिक कर्तव्य है जो हमारा कर्तव्य है। किसका? भारतीय नागरिकों का। जब भारतीयों को इतने अधिकार मिले हैं तो कर्तव्य भी तो बनता है। तो ये सारे कर्तव्यों को हमें फॉलो करना है। ये क्या है? अनुच्छेद 51 का के अंतर्गत ये सभी 11 के 11 मौलिक कर्तव्य जो है ये लिए गए। मौलिक कर्तव्य क्या भैया? मौलिक कर्तव्य याद रखना है, पूछा जाता है USSR से लिए है, है ना, और बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में Swaran Singh Committee की सिफारिश पर इसको जोड़ा गया था। ठीक है भैया, वाद योग्य नहीं है, न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है। अब वो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 था, इसको लघु संविधान भी कहा जाता है, याद रखिएगा। सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा जाता है, तो इसने लगभग संविधान के बहुत सारे चेंजेस करे, है ना। प्रस्तावना में जो एकमात्र चेंज है, तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये भी कब जोड़े गए? इसी बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए थे। तो ये रहा हमारा मौलिक कर्तव्य और भैया ऐसी ही जानकारी।
हमारे चार भाग संविधान के पूर्ण हो चुके हैं। पांचवें भाग जो बहुत बड़ा भाग कहलाता है, सबसे बड़ा भाग है संविधान का पांचवा भाग, जिसमें पूरा का पूरा संघ की हमें बात करनी है, संघ की कैसे क्या व्यवस्थाएं चलती हैं, तीनों जो अंग हैं हमारे शासन के, चाहे वो विधायिका हो, कार्यपालिका हो या न्यायपालिका हो, इन सभी पे हमें विस्तृत चर्चा पांचवें भाग के अंतर्गत करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पांचवें भाग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।